हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप किसी office में काम करते हैं तो आपको वहां पे किस-किस तरह की फ़ाइल्स देखने को मिलेंगी या फ़ोल्डर्स देखने को मिलेंगे। तो आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने यहाँ पे कई सारे फ़ोल्डर्स एंड फाइल्स ले रखी हैं, तो मैं आपको एक एक करके बताने वाली हूँ कि किस-किस टाइप की आपको फ़ाइल्स देखने को मिलेंगी। मैंने अ, सबसे पहले इंडेक्स फ़ाइल ली है जो कि थोड़े साइज़ में बड़ी होती है। आपको ज़्यादा पेजेस जब भी लगाने हो तो आप इस फ़ाइल का यूज़ कर सकते हैं। तो इसको ओपन करने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे फीचर हमें दिया हुआ है, जिसको आपको ऐसे दबाना होगा। दबाने के बाद आपका ये ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप कोई भी पेजेस जो भी आपको इसमें लगाने हैं, बिल्स लगाने हैं, तो उसको पंच करके आप इसी तरह से इसमें डाल सकते हैं। तो इंडेक्स फ़ाइल की बात हमने कर ली है, अब हम दूसरी फ़ाइल भी देख लेते हैं। और इसी तरह से क्लोज़ करके आप इसको देख सकते हैं, ये हमारी इंडेक्स फ़ाइल हो गई। अब चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारा ये फोल्डर का काम भी करता है, या हम कह सकते हैं स्प्रिंग का काम भी करता है और पंचलेस का भी काम करता है। तो देख लीजिए इस फाइल को यही बोलते हैं जो इस पर लिखा हुआ है, स्प्रिंग एंड पंचलेस। तो देखिए इसमें क्या फ़ीचर है, एक एक्स्ट्रा फीचर ये होता है कि अगर आपको पंच करने का मन नहीं है या आप ऐसे पेपर है जो पंच नहीं करना चाहते तो ईज़िली इसमें लगा सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप पंच करके लगाना चाहते हैं तो वो फीचर भी इसमें दिया हुआ है, ये देखिए। तो इस तरह से यहाँ पे आप जितना पेजेस में आप लगाना चाहते हैं ईज़िली यहाँ पर आप लगा सकते हैं। तो पूरा मैं ओपन करके आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए। और इसी तरह से आपको इसी में एंटर करके फिर इस तरह से फंसा देना है। तो ये एक फ़ाइल हो गई हमारी। और देखिए मैं एक पेपर आपको लेके दिखा देती हूँ। इस तरह से आपको, जैसे कि हम स्कूल टाइम में यूज़ करते थे, एग्ज़ाम टाइम में आपने बोर्ड पे एग्ज़ाम दिए होंगे तो आपको मालूम होगा, अभी भी चलते हैं इस तरह से। ये होती है हमारी कोबरा फ़ाइल, और ये कोबरा फ़ाइल भी बिल्कुल एज इट इज़ इसी की टाइप की है, बस इसमें वो आपका दूसरा वाला सिस्टम नहीं होगा, मतलब आपको इसमें पंच करके ही लगाना होगा। तो जैसे कम पेजेस की कोई फ़ाइल बनानी है जिसमें आपको पता है कि ज़्यादा इसमें पूरे साल में ज़्यादा इसमें आ, उसके पेपर नहीं आएंगे, या ऐसी फ़ाइल जिसमें ज़्यादा डॉक्यूमेंट नहीं लगने हैं या बिल नहीं लगने हैं, तब आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और एक फ़ाइल आपको ब्लैंक फ़ाइल मिलेगी, जो इस ये भी कोबरा फ़ाइल के जैसी ही है, लेकिन इसमें आपका फीचर नहीं है। फ्रंट के साइड पे आपको यहाँ पे कुछ लिखा हुआ नहीं मिलेगा, तो आप इस पर चिपका के या फिर डायरेक्ट लिख सकते हैं, ठीक है। अब एक फ़ाइल ये है हमारे पास, और इस फ़ाइल में मैं आपको दिखा देती हूँ। इसका थोड़ा सा जो है कोबरा फ़ाइल से हमारा ये काफ़ी डिफरेंट है थोड़ा, और ये इंडेक्स फ़ाइल की तरह थोड़ा मिलता जुलता है, लेकिन साइज़ में उससे छोटा है ये, ठीक है। तो इसमें अभी अगर आपको पेपर थोड़े मीडियम मतलब ज़्यादा ही लगाने हो तो ही आप इस फ़ाइल का यूज़ करें। इसमें भी सेम फीचर है, और ये थोड़ा सा सेफ़ File है, इसमें जल्दी से ये लॉन्ग टाइम चलती है और थोड़ी सॉलिड होती है। इसके अलावा आप देखिए फ़ोल्डर, जब भी आप किसी office में होंगे तो इस टाइप का अगर आपके पास फ़ोल्डर होगा तो आप इसमें काफ़ी चीज़ें यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आपके पास कोई आरसी है, कोई कार्ड है, विजिटिंग कार्ड है या कोई फ़ोटो है, किसी भी टाइप के कोई भी क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, तो इस टाइप की चीज़ें आप यहाँ पे इजीली लगा सकते हैं इसमें। और ऐसी चीज़ें हैं छोटी छोटी जो इधर उधर रखने में इधर उधर हो जाती हैं, तो इसके लिए काफ़ी सेफ़ फोल्डर है। आप अगर Stationery की दुकान पे जाके पूछते हैं तो आपको ईज़िली ये अवेलेबल हो जाएगी। तो देखिए इसमें काफ़ी, अगर आपको पास थोड़ा बड़ा पेज भी है कोई तो भी आप इसमें यहाँ पर डाल सकते हैं। जैसे कि कोई चेक की कॉपी है, कोई रिसीविंग है, इस टाइप की चीज़ें भी आप इसमें डाल सकते हैं। इसके अलावा आप देखिए एक ट्रांसपेरेंट फोल्डर है। ये फोल्डर भी हमारा जो है एक साइड से बंद होता है, नीचे की साइड से। इसमें आप कोई भी पेजेस आप नॉर्मली रख सकते हैं, ठीक है। तो इसे एल फोल्डर बोलते हैं, एल फोल्डर के नाम से ये जाना जाता है। आप सिंपली ले सकते हैं, अगर आप चाहेंगे एल फोल्डर बोलेंगे तो आपको ईजिली अवेलेबल हो जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा फोल्डर है, अगर आप डेली यूज़ में यूज़ करते रहते हैं, office में हैं, तो ये काफ़ी अच्छा फोल्डर है, आप इसे ज़रूर यूज़ करें। एक फ़ोल्डर होता है बटन फोल्डर, जो कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से होता है। ये पूरा ही बंद हो जाता है और एक बटन छोटा सा लगा होता है जिसको आप क्लोज़ भी कर सकते हैं। तो इसमें ये रिस्क नहीं रहता कि कोई भी डॉक्यूमेंट निकल के गिरेगा नहीं। एल फोल्डर में ये थोड़ा सा रिस्की होता है, ठीक है। तो इसे आप चाहें तो इसके ऊपर लिख भी सकते हैं किसी भी मार्कर से, और जैसे भी मैंने हर्ष का नाम लिखा हुआ है, ऐसे आपको किसी का भी जिसका भी फोल्डर आप बनाना चाह रहे हैं आप इस पर ईजिली नाम लिख सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। मैंने कई सारी File एंड फोल्डर दिखाई हैं आपको। ऐसे ही मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हुई हैं। अगर आप किसी office में काम करते हैं या कोई accountant हैं तो आपके लिए काफ़ी अच्छे अच्छे यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएंगे, वीडियोस मिल जाएंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।